Hello guys, welcome back to our youtube channel. आज है 5 अगस्त 2021 और 5 अगस्त 2021 से current affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बन सकते हैं उन सब के बारे में हम लोग इस वीडियो में देखेंगे और क्वेश्चन से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट होंगे उनके बारे में भी हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा क्या है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मुख्यमंत्री वात्सल्य योजना की शुरुआत की है? तो यह जो है उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने जो है वात्सल्य योजना की शुरुआत की है। और इस, इस योजना के अंतर्गत क्या है, तो ये इसमें जो है उत्तराखंड में कोविड नाइन्टीन की वजह से अनाथ हुए बच्चों के लिए जो है सरकार ने मुख्यमंत्री वा-, वात्सल्य योजना की जो है शुरुआत की है। और अभी तक जो है इसमें माता-पिता दोनों को खोने वाले बच्चों को बस शामिल किया गया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम लोग को ध्यान में रखना है। और उत्तराखंड की बात है तो हम लोग को पता होना चाहिए कि उत्तराखंड की कैपिटल कहाँ है, तो देहरादून जो है उत्तराखंड की कैपिटल है। और उत्तराखंड में जो है चार इंपॉर्टेंट दर्रा है, कौन कौन सा, माना, नीति, धर्मा और लेफुलेखा दर्रा जो है यह उत्तराखंड में है। और यहाँ पे जो है नंदा देवी, फूलों की घाटी और जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क जो है उत्तराखंड में स्थित है। और उत्तराखंड के हरि-, हरिद्वार में जो है कुंभ मेले का आयोजन किया जाता है। तो इतनी चीज़ें जो है हम लोग को उत्तराखंड के बारे में ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस देश में रहने वाले सभी डॉक्टर्स को गोल्डन वीजा प्रदान किया जाएगा? तो किस देश में, यूएई। तो यूएई की बात है तो यूएई की कैपिटल क्या है, अबू धाबी जो है यूएई की कैपिटल है। और यूएई ने जो है गोल्डन वीजा की पहली बार शुरुआत कब की थी, तो 21 मई 2019 में जो है इसको लॉन्च किया था। और गोल्डन वीजा होता क्या है, जैसे हर देश में अलग-अलग तरह के वीज़ा जारी किए जाते हैं, उसी तरह जो हमारा है गोल्डन वीज़ा भी होता है। तो इतनी चीज़ें हम लोग को ध्यान में रखना है। और मतलब अगला क्वेश्चन क्या है, हाल ही में टोनी एबोट को किस देश ने विशेष व्यापार दूत के रूप में नियुक्त किया है? तो किस देश के, ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया की बात है तो ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल क्या है, कैनबरा जो है ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है। और ऑस्ट्रेलिया के वर्तमान में प्राइम मिनिस्टर कौन है, तो स्कॉट मॉरिसन जो है वर्तमान में ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं। और ऑस्ट्रेलिया की मुद्रा क्या है, तो इसकी मुद्रा जो है ऑस्ट्रेलियन डॉलर जो है इसकी मुद्रा है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में पहली जी ट्वेंटी संस्कृति मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता किसने की? तो किसने की, इटली ने की। तो इटली की बात है तो इटली की कैपिटल कहाँ है, रोम जो है इटली की कैपिटल है। और वर्तमान में इसके पीएम कौन है, तो मारियो द्राघी जो है या वर्तमान में इसके प्राइम मिनिस्टर हैं। तो ये हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में टोक्यो ओलंपिक में पदक जीतने वाली तीसरी भारतीय मुक्केबाज बनी है, तो कौन बनी है, लवलीना बोरगोहेन जो है बनी है। तो पहले भारतीय मुक्केबाज कौन बने थे, तो विजेंद्र सिंह जो है, अ, 2008 में जो है पहले भारतीय मुक्केबाज बने थे। और दूसरी जो थी मैरी कॉम जो थी 2012 में जो है बनी थी। और हमारा, अ, ये लवलीना जो है 4 अगस्त 2021 को विश्व चैंपियन बुकेनाज सुरमेलेनी से जो है हार का इनको जो है सामना करना पड़ा। तो ये हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में टोक्यो पैरा ओलंपिक के लिए थीम गीत किसने लॉन्च किया है? तो किसने, हमारे जो है खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने जो है इसको लॉन्च किया है। और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने नई दिल्ली में जो है टोक्यो पैरा ओलंपिक के लिए थीम गीत लॉन्च किया। और इस गीत का नाम क्या है? तो कर दे कमाल तू जो है इस गीत का नाम है। और इसे जो है एक दिव्यांग क्रिकेटर खिलाड़ी संजीव सिंह ने लिखा और गाया है। तो ये हम लोग को बहुत इंपॉर्टेंट है और हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में किस राज्य मंत्रिमंडल ने पुलिस आयोग गठित करने का निर्णय लिया है? तो किस राज्य मंत्रिमंडल ने लिया है? तो असम ने लिया है। और असम ने लिया है तो असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर जो है असम की कैपिटल है। और वर्तमान में चीफ मिनिस्टर असम के कौन है? तो हिमंता बिस्वा शर्मा जो है वर्तमान में यहाँ के चीफ मिनिस्टर हैं। और असम का दो मोस्ट इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क कौन कौन सा है? काजीरंगा नेशनल पार्क और जो है मानस नेशनल पार्क। ये हर एग्जाम में पूछा जाता है, तो हम लोग को ध्यान में रखना है। और असम में जो सिलचर है यहाँ से जो है ट्रेन गुजरात के पोरबंदर तक जाती है और इसे जो है पूरा पश्चिम का गलियारा कहा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है और हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में गोपालपुर बंदरगाह जाने वाला भारतीय नौसेना का पहला जहाज बन गया है। तो कौन बना है? I N S खंजर जो है बन गया है। I N S खंजर जो है ओडिशा के गोपालपुर के विरासत तटीय बंदरगाह पर आने वाला पहला भारतीय जहाज जो है बन गया है। और इस यात्रा का उद्देश्य क्या था? तो इसका उद्देश्य जो था तटीय सुरक्षा और समुद्री संचालन के पहलुओं पर जागरूकता फैलाना जो है इसका उद्देश्य था। और इस यात्रा को जो है 2 अगस्त 2021 को जो है समाप्त कर दिया गया है। तो ये जो है उड़ीसा में है, तो उड़ीसा की वर्तमान में सीएम कौन है? तो नवीन पटनायक जो है वर्तमान में उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर हैं। और उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर जो है उड़ीसा की कैपिटल है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में रिव्यू पावर ने किसके साथ समझौता किया है? तो इसने जो है रैक बैंक के साथ जो है समझौता किया है। तो रिव्यू पावर ने जो है 100% नवीकरण ऊर्जा के साथ देश के पहले हाइपर स्केल डेटा सेंटर को शक्ति प्रदान करने के लिए जो है rank bank data centre limited के साथ जो है एक समझौता किया है। और हम और रैक बैंक है क्या? तो हम लोग को पता होना चाहिए कि रैक बैंक जो है एक डेटा सेंटर प्लेटफॉर्म है जो समर्पित सर्वर, प्रवेदित सर्वर और जो है का लेकर जो है सेवाओं जैसी सेवाओं प्रदान करता है। तो ये हम लोग को ध्यान में रखना है। और इस परियोजना से जो है भारत के पहले हरित डेटा जो केंद्र है का निर्माण होगा। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम लोग को ध्यान में रखना है। और हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाल ही में जारी फॉर्च्यून सूची में रिलायंस को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो 2 अगस्त 2021 को जारी की गई जो है 2021 फॉर्च्यून ग्लोबल रिपोर्ट में जो है 500 सूची में से रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड जो है 59वें स्थान पे आ गया है। और पहले ये जो है फिफ्टी नाइनवें स्थान पे था और अब जो है यह गिर के जो है वन फिफ्टी फाइववें जो है स्थान पर आ गया है। तो ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और हम लोग को ध्यान में रखना है। और वॉलमार्ट जो है 524 बिलियन डॉलर के साथ पहले शीर्ष पर बना रहा, तो ये हम लोग को ध्यान में रखना है। और भारतीय स्टेट बैंक कौन से स्थान पे है? तो यह जो है दो सौ पाँचवें स्थान पर है। और आईओसी यानी इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन जो है कौन से स्थान पे है? तो यह जो है दो सौ बारहवें स्थान पर है। और रिलायंस की बात है तो रिलायंस के सीईओ कौन है? तो मुकेश अंबानी जो है वर्तमान में रिलायंस के सीईओ हैं। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो मुंबई में जो है रिलायंस का हेडक्वार्टर स्थित है। अगर आपको वीडियो अच्छी और हेल्पफुल लगे तो आप वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर किया करिए। Thanks for watching this video. Please subscribe and press the bell icon for more updates.